भैंफ दूद नहीं भढ़ा रहे र्याई है।GOOD नहीं भढ़ा रहा रही और परएफान हो गयुए हों। लेकिन दूद क्यों नहीं भढ़ा है। इसका कारण कारण नहीं जान पर हो। तो हम आज जवाइन और हल्दी के मार्धम से हम दूद बहने के तरीका बताने जा रहे हैं लेकिन कहेंगे कि शाहब जवाइन ज़्यादा खिला देंगे फिल मिलते हैं कुछ लोग एक लोग को मानना है कि अगर आज जवाइन को खिला दें तो गाय भेंफ गरम प्या जाएंगी हाँ गरम प्या जाएंगी लेकिन लोग क्या करते हैं मातरा नहीं पता होता है लोग जाते हैं बजार फिलाते हैं दाइसु ग्राम पांसु ग्राम मजवाइन फिदा खिला देंगे और दूसरे तिर दिन पफु लेकिन इस पर कभी पफु कंसीब नहीं करेगा रुकेगा नहीं प्रिग्नित नहीं होगा क्योंकि यह एक जवर्जस्ती का तरीका है इससे पहले हम वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले हम आपको बता देना चाहते हैं आजवाइन और हल्दी पफु को क्या क्या काम करता है सबसे पहले आजवाइन कब्ज तोड़ता है गैस तोड़ता है बच्ची दाने की सफाई करता है इसका मेन यही करा है और फात में अगर बच्चे दानी के अंदर फूजन भी है उसको भी खतम कर देता है नमबर दो हल्दी हल्दी कहां काम करेगा एक कहावात आपने फुना होगा हल्दी का दाम कितना जितना चोट पिराए तो हल्दी चोट में काम करता है फूजन में काम करता है और यह भी बच्चे दानिक सफाई में महत्पूल भूमका निखाता है नमबर तिन आपको लेना है ग्यहों का दलिया यह किसी भी चीज का दलिया हो अब आप कहेंगे किसाफ दलिया हम क्यों ना क्यों खिलाएं हम डारेक लाके ग्यहों दे दें तो ग्यहों मत देजिएगा क्योंकि ग्यहों आप ख़ड़ा ख़ड़ा खिलाएंगे और ख़ड़ा ख़ड़ा गोबर रास्ते बाहर आ जाएगा अब स्वाल उरता है कि हम दल्या क्यों बनाने जाएं हमारे घर में आटा है आटे में भी उता तो नहरा जाता चुकि जब चक्की में पीसा जाता है तो गरम फिल्फ के प्रोटीन विटामिन खताम हो जाते हैं हमको फैसन में खाते हैं या तो आप देख लीजिए अगर मोटा आटा खा कर देखिए और पतला आटा एक हपते में समझ में आज जाएगा तो इनहीं तीनों चीज पर हम दूर बढ़ाने का बात करते हैं तो अगर आप मारे चैनल पर नए हो तो क्रिपा चैनल को सब्सक्राइब अवस्कर लीजिए अगर वीडियो अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक हमसे अवस्करिएगा तो चलिए चलते हैं आज जवाइन को कितना खिलाना है गया हो कि दल्यों कितना खिलाना है और हल्दी कितना मिलाना है तो सबसे पहले आपको बता दें और जो दवा हम बताने जा रहे हैं इसका परयोग हम दो यहां करते हैं एक तो दूद बढ़ाने में जेर गिराने में और जेर गिराने में कितना परयोग करेंगे जो मातरा हम बताएंगे पहले दिन उसका दूना मातरा जिद दे दीजेगा जेर बाहर आ जाएगा पहले दि के वर उसके बाद कांटीनू ही मातरा और अगर गाय भैंत गरम नहीं हो रही हो तो लगातार बिव निकला दीजिए गर्मी पी आजाएगी तो कितना लेना 100 ग्राम या पचाफ ग्राम थे सौ ग्राम आज जमाल लेना अगर गाय है तो पचाफ अगर भैंत तो सौ ग्राम ग्यों को दल्या आप एक-दू किलो ले लिजिए उसको भिगो दीजिए उसको भिगो दीजिए और फाम के शाम के समय शाम के समय अपने पफु को दे दीजिए शाम के समय अपने पफु को दे दीजिए आशी ही पर करिया आपको 15 से बीफ दिन करना है इतने में देखेंगेगे की आपके पफ का दूद बढ़ जाएगा लेकिन आप काएं हो के उला के बना करिएगा अप पनीए प्रोटेन पिरामिंत वीड dumb kingdom दीजिये खेंगे मैं इनके नहीं शिनाटे कि दो कैसे बढ़ेगा कि चखेंगं पर भूक कहारता है सवाल उड़ता आजवाई से भूख कैसे बढ़ता है है न सवाल और दूद कैसे बढ़ता है दूनों सवालों का एक जबाब है अगर पफू चारा पानी कम खा रहा हो तो सबसे बड़ा फैक्ट होता है पफू के पेट के अंदर गैस का बनना और जब गैस बनेगा तो पाचन फक्ति कम जोड़ हो जाएगी जो पाचन फक्ति कम जोड़ हो जाएगी तो भूख नहीं लेगा तो जब गैस को तोड़ेगा तो भूख बढ़ेगा तो दूद बढ़ेगा और यहां और अगर बच्च वहां पर भी सफाई करता है वाह एक फोज़ांश को सिम्ष करता है FOR यह बाहरा जाएगा फी मेटिक ठारा उठास कर देगा जो पफल उठान अच्छी तर cautious चालू कर देगा यह लेकिन नीया अ कि मैं ऐब गराइंटी अगले ब्यात में बच्चा भाइफ ने अगर दफ लिटर दूद दिया है इतना दफ लिटर और इस बार किसी भी कारण बफ दो लिटर दे रही है तो नुक्फा काम करेंगा दो गुना तीन में चार गुना बढ़ जाएगा नहीं तो ऐसी कोई बात नहीं है कि इसको खिलाने फे दूद बढ़ जाएगा नहीं केवल उसके कमी को पूरा करके पूरा दूद बाहर कर देता है कोई भी दवा हो दूद बार डिवेट के हिसाब से पफ के ताकत के साथ बढ़ता है तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक यहां चैनल को सब्सक्राइब अवस्च करें फिर मिलता है